Hello everyone, welcome to Wings ek Udaan. I am Shahid Khan and Wings ek Udaan में आपका स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, नवंबर के मंथ में, नवंबर 2021 में हमने एक एमसीक्यू सीरीज शुरू की, जिसमें हमने जेके सब इंस्पेक्टर Finance के रिगार्डिंग जो इसका जीके पोर्शन था उसमें जो टॉपिक्स थे हम उसको कवर करने की कोशिश कर रहे थे एमसीक्यूज़ के थ्रू। एंड जब बाद में Finance अकाउंट असिस्टेंट का एग्ज़ाम पहले आ गया तो हमने क्या किया, हमने सब इंस्पेक्टर Finance के सिलेबस को हाल्ट पे रखा एंड Finance अकाउंट असिस्टेंट के जीके पोर्शन को एमसीक्यूज़ के थ्रू कवर करने की कोशिश करने लगे। एंड अब जैसा कि आप जानते हैं Finance अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम हो चुका है and now we will get back to JK sub inspector Finance, okay, जो कि एग्जाम होने वाला है अप्रैल के मंथ में। तो इसके रिगार्डिंग जो भी रिमेनिंग टॉपिक्स हैं Finance सब इंस्पेक्टर, उसमें हम एमसीक्यूज़ करने जा रहे हैं। जो भी रिमेनिंग टॉपिक्स हैं, ऑलरेडी बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं हम कवर कर चुके हैं, ओके। एंड जो रिमेनिंग टॉपिक्स हैं, आज से ये सीरीज़ रिज्यूम, रिज्यूम होने जा रही है, ओके। एंड, uh, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से wingsekudaan के प्लेटफॉर्म पे। एंड, uh, आज से हम शुरू करने जा रहे हैं, जैसा कि आप जानते हैं ये एमसीक्यू सीरीज़। सो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जेके हिस्ट्री के रिगार्डिंग वीडियोस एंड pdfs की कोर्स जो है ऑलरेडी यशोधरा मैम के द्वारा डिज़ाइन की गई है एंड wingsekudaan ऐप पे अवेलेबल है। एंड इसके साथ साथ Finance सब इंस्पेक्टर का जो एग्जाम होने वाला है उसके रिगार्डिंग जो टेस्ट सीरीज़ है उस पर 30% ऑफ है। एंड इसके साथ साथ और भी कुछ ऑफर्स हैं जेके पुलिस सब इंस्पेक्टर के रिगार्डिंग स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल है wingsekudaan ऐप पे एंड 50% ऑफ है। इसके साथ साथ 30% ऑफ है जेके पुलिस सब इंस्पेक्टर की टेस्ट सीरीज पे, इसमें 5 फुल लेंथ टेस्ट आपको देने को मिलेंगे। तो ये सारे ऑफर्स आप जल्दी अवेल करना चाहते हैं तो wingsekudaan ऐप को डाउनलोड करें एंड उसके बाद खुद को रजिस्टर करें एंड then आप ये ऑफर जो है अवेल कर पाएंगे। तो हम चलते हैं हमारे आज के पहले टॉपिक पे। हल्का सा टॉपिक है, कुछ एक एमसीक्यूज में लेके आया हूँ, जल्दी जल्दी इनको करेंगे ताकि एक नई स्टार्ट जो है वो एक स्मूथ तरीके से हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन देख पा रहे हैं, ये टॉपिक हमारा जो NCDC है ये जीके पोर्शन में है, सब इंस्पेक्टर Finance के सिलेबस में, एंड इसी पे आज हम एमसीक्यूज करने जा रहे हैं। ये इसका पार्ट ए रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। National Centre for Disease Control, जैसा कि आप जानते हैं NCDC मैंने आपसे कहा तो ये इसका फुल फॉर्म हो गया, National Centre for Disease Control was earlier known as dash. तो पहले इसको क्या कहा जाता था, National Disease Centre for Disease Control को? तो मैं आपको बता दूं इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है ऑप्शन नंबर जो आप यहाँ पे डी देख पा रहे हैं। तो पहले इसे कहा जाता था National Institute for Communicable Diseases. तो ये इसका है correct option, National Institute for Communicable Diseases. तो ये आप याद रखेंगे, ये इसका करेक्ट ऑप्शन है। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये जो है एन N I N I C D यानी national institute for communicable diseases, तो ये 1963 में एस्टैब्लिश हुआ। ओके, ये आप याद रखेंगे। एंड इसी को फिर नाइन, टू थाउजेंड नाइन में क्या किया गया, NCDC नाम रख दिया गया, यानी national centre for disease control. तो ये 1963 में NICD था पहले। ओके, तो ये दोनों चीज़ें आप याद रखेंगे, 1963 से देन फिर 2009 में इसका नाम चेंज हो गया, national centre for disease control. चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। इससे पहले भी इसकी हिस्ट्री है, तो आने वाले एक एमसीक्यूज में आपको मैं क्लियर कर दूंगा कि क्या किस तरह से किस तरह नाम चेंज हुए। तो चलते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन पे। आज ये इसका करेक्ट ऑप्शन था। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, when did the central malaria bureau was established. तो सेंट्रल मलेरिया ब्यूरो जो है ये कब एस्टैब्लिश किया गया? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे है, ऑप्शन नंबर जो आप देख पा रहे हैं ए 1909। ओके, 1909 में central malaria bureau was established. And ये कहाँ पे एस्टैब्लिश किया गया? तो ये एस्टैब्लिश किया गया कसौली में, कसौली हिमाचल प्रदेश। ओके, कसौली हिमाचल प्रदेश में ये पहली बार एस्टैब्लिश किया गया। ओके, 1909 में। एंड इसके बाद कुछ चीज़ें होती हैं कि 1927 में क्या होता है, इसका नाम चेंज कर दिया जाता है, यानी कि इसका थोड़ा सा एक्सपेंशन, एक्सपेंड किया जाता है इसको, एंड नाम चेंज करके रख दिया जाता है malaria survey of India, malaria survey of India. इसी नेशनल मलेरिया ब्यूरो को, सॉरी सेंट्रल मलेरिया ब्यूरो को 1927 में मलेरिया सर्वे ऑफ इंडिया नाम रख दिया जाता है। एंड उसके बाद फिर से you know थोड़ा सा इसको एक्सटेंड किया जाता है, इसको इसका एक्सटेंशन किया जाता है। एंड 1938 में इसको एक और नाम दिया जाता है 1938 में, और वो क्या नाम होता है? वो होता है national institute of malaria, national institute of malaria, national institute of malaria. Okay, तो ये इसका नाम 1938 में रख दिया जाता है। एंड इसके बाद ही इसी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मलेरिया को 1963 में as I told you people रख दिया जाता है national institute of communicable disease, जो मैं आपको ऊपर वाले एमसीक्यूज में बता चुका हूँ। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ये रेक्टेंगल में जो कवर्ड है 1909 में यही है। बाकी मैं आपको ये प्रोसेस बता रहा था किस तरह से स्टेप बाय स्टेप जाके फिर ये आज हमारा फिर नाइन, 2009 में NCDC बन गया, यही हमारा NIDC। ओके, 1963 में जो बना था। तो ये आई होप आपको क्लियर है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये इसका करेक्ट ऑप्शन है।
NICD was change to NCDC in year. तो किस साल में ये चेंज हुआ तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ 2009 में ये NCDC जो कि 1963 में बनाया गया था, ये फिर 2009 में इसको N sorry NICD जो 1963 में बनाया गया था उसको NCCD DC बना दिया गया 2009 में, National Centre for Disease Control. Okay, ये आप याद रखेंगे। एंड चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये अब मैं आपको ऑलरेडी बता भी चुका हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास है, where are the headquarters of NCDC located. तो दो बार आर हो गया है, आप इसको इग्नोर करें। Where are the headquarters of NCDC located, तो ये है ऑप्शन नंबर बी जो आप देख पा रहे हैं, दिल्ली में। दिल्ली में NCDC के हेडक्वार्टर्स हैं। एंड इसके साथ साथ एक और जानकारी मैं आपको यहाँ पे देना चाहता हूँ, वो ये है कि ये NCDC जो है it comes under, it comes under Ministry of Health and Family, Ministry of Health and Family ये इसके अंडर आता है। एंड अगर डिपार्टमेंट की बात करें तो ये आता है किसके अंडर, तो ये आता है under director general, directorate general of health, directorate general of health, okay, directorate general of health, ministry of health and family, इस तरह से आप इसको याद रखेंगे। हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर है पूरा, ठीक है। तो ये इसके हेडक्वार्टर्स हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट ऑप्शन था। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। NCDC has dash out station branches in India. तो as I told you people, Delhi में इनके हेडक्वार्टर्स हैं, लेकिन इसके कुछ आउट स्टेशन ब्रांचेस भी हैं, तो वो कितने ब्रांचेस हैं यहाँ पे मैं बताना है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option number B, there are eight branches of NCDC outside Delhi. Okay, and वो एट ब्रांचेस जो है ना डिफरेंट स्टेट्स में हैं। राजस्थान है हमारे पास, हमारे पास केरला है, कर्नाटका है, ओके, हमारे पास इसके साथ साथ और भी कुछ स्टेट्स हैं, जैसे हमारे पास आंध्र प्रदेश है, ओके, इसके बाद हमारे पास तमिलनाडु है, एंड हमारे पास बिहार भी है, एंड यूपी भी है, एंड इसके साथ साथ एक और स्टेट है जिसका नाम है Chhattisgarh. Okay, one two three four five six seven and eight. तो ये एट स्टेट्स जो हैं ये आउट स्टेशन ब्रांचेस हैं किसकी, NCDC की, जो कि बनाई गई 2007 में, नाम चेंज करके किसका, NICD का, okay, NIDC sorry, जो 1963 में बनाया था। ऊपर मैं आपको बता चुका हूँ, ओके, आप वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं फिर से। तो ये इसका करेक्ट ऑप्शन था। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
In which of the following state NCDC does not do not have any outstation branch? तो NCDC as I told you people के आठ स्टेट्स में आउटस्टेशन ब्रांचेज हैं, तो किस स्टेट में इनकी ब्रांच नहीं है, तो यहाँ पे मैं बताना है। तो ऑलरेडी टोल्ड यू पीपल के राजस्थान में है, यूपी में है, बिहार में है, तो झारखंड में नहीं है। ओके, तो झारखंड में नहीं है, तो ये इसका करेक्ट ऑप्शन है कि यहाँ पे हमें बताना था कि कहाँ पे इनकी आउट स्टेशन ब्रांच नहीं है। आप इसको याद करने की कोशिश करेंगे इनको, क्योंकि N C D C, N C D C as it is topic separate दिया गया है, तो एक क्वेश्चन आने की संभावना जो है वो ज़्यादा हो जाती है। ओके, तो ये आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। When did NCDC detected dengue virus in Aedes aegypti first time? Okay, तो ये डेंगू वायरस जो होता है ना, ये डेंगू वायरस, इस डेंगू वायरस को पहली बार डिटेक्ट कब किया NCDC ने, तो हमें ये बताना है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है ऑप्शन नंबर ए, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं 2008। तो 2008 में पहली बार डिटेक्ट किया गया एडीज इजिप्टी, जो डेंगू वायरस का वेक्टर है। ओके, वेक्टर होता है ना, वायरस का जो वेक्टर होता है, ये डेंगू वायरस का वेक्टर है, तो इसको डिटेक्ट किया NCDC ने पहली बार कब, 2008 में, ये आप याद रखेंगे। एंड डेंगू आपको पता है कि ये वायरल डिजीज़ है। ओके, ये भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बाय द वे और भी बहुत सारी वायरल डिजीजेज हैं, एड्स है हमारे पास, हमारे पास पोलियो है, हमारे पास और भी बहुत सारी हैं जैसे चिकन पॉक्स है। ओके, तो ये सारे हमारे पास वायरसेस हैं। कॉमन कोल्ड भी एक वायरस है, एक वायरल डिजीज़ है, सॉरी वायरस नहीं है, एक वायरल डिजीज़ है। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बाय द वे ये साइंस का पोर्शन है तो आपने ये ऑलरेडी पढ़ा होगा। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास है,
In 1972, a new culture medium was developed, namely NICD medium, to diagnose acute case of dash. तो किस डिजीज को डायग्नोज करने के लिए NICD मीडियम जो है ये डेवलप्ड किया गया, किसके द्वारा? NICD के द्वारा। क्योंकि आपको पता है, मैं आपको बता चुका हूँ, ये 2007 तक जो NCDC है, सॉरी 2009 तक जो NCDC है इसको NICD कहा जाता था, जो कि 1963 में बनी थी, ऑलरेडी टोल्ड यू पीपल। तो ये NICD मीडियम जो है 1972 में ये किस डिजीज़ के लिए बनाया गया, तो मैं आपको बता दूं इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है ऑप्शन नंबर बी, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कॉलरा। तो कॉलरा डिजीज़ को डायग्नोज करने के लिए, एक्यूट कॉलरा को डायग्नोज करने के लिए NICD मीडियम जो है 1972 में डेवलप किया गया, ये आप याद कर रखेंगे। ओके, चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बाय द वे कॉलरा जो है।
कॉलरा एक बैक्टीरियल डिजीज़ है। ओके, बैक्टीरियल डिजीज़ है। आई होप आपको ये पता होगा। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास है एनआरसीपी स्टैंड्स फॉर। तो एनआरसीपी क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है, मैं आपको बता दूं। इसका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है national, sorry option number एक जो आप देख पा रहे हैं, national rabies control programme. Okay, तो ये नेशनल रेबीज कंट्रोल प्रोग्राम जो है ये इसी NCDC के अंडर आता है। एंड मैं आपको बता दूं ये शुरू किया गया था ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान के टाइम पे। ओके, एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं it was you know started as a central sector scheme, central sector scheme. And इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इसके दो कंपोनेंट्स थे, एक ह्यूमन कंपोनेंट एंड दूसरा एनिमल कंपोनेंट था। ओके, एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं जो ह्यूमन कंपोनेंट था नेशनल रेबीज कंट्रोल प्रोग्राम का, it was the nodal agency जो इसकी थी, नोडल एजेंसी इसकी NCDC थी। Okay, NCDC was the nodal agency of human component of national rabies control programme. And मैं आपको ये भी बता दूं ये नेशनल रेबीज कंट्रोल प्रोग्राम जो था इसके लिए 200 करोड़ का फंड जो है वो एलोकेट एलोकेट हुआ था, ये भी आप याद रखेंगे। एंड चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये इसका करेक्ट ऑप्शन था, ये ज़रूरी है, ये आप याद रखेंगे। ये NCDC के कॉन्टेक्स्ट में है। ओके, एनआरसीपी यानी नेशनल रेबीज कंट्रोल प्रोग्राम। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास क्या है देखते हैं। Which of the following area is not included in the mandate of NCDC? तो NCDC यानी National Centre for Disease Control जो हमारा है 2009 में जो बना, जिसका पहले NIDC था, okay sorry CD, National Institute for Communicable Diseases. Okay, तो इसके जो मैंडेट था उसमें तीन इंपॉर्टेंट एरियाज हैं, three important areas in the mandate of NCDC। तो हमें बताना है कि इन चारों में से एक ऐसा है कि जो नहीं है मैंडेट में, एंड हमें बताना है वो कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास वो है ऑप्शन नंबर सी, जा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं option number C viral diseases. तो वायरल डिजीजेज जो है एज इट इज़ मैंडेट में नहीं दिया गया है। ओके, ये जो है ये हेडलाइन मैंडेट में नहीं मिलेगी आपको, आपको वहाँ पे सर्विसेज मिलेगा, trained health man power development and research मिलेगी, लेकिन ये जो वायरल डिजीजेज है ये मैंडेट में नहीं आता है। ओके, तो यही इसका करेक्ट ऑप्शन है क्योंकि हमें नॉट बताना है, नॉट क्या था। ओके, तो ये सारी चीज़ें जो हैं मैंडेट में हैं। एंड इनके रिगार्डिंग मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता दूं।
जैसे यहाँ पे आप सर्विसेज देख पा रहे हैं तो इसमें NCDC करता क्या है कि बहुत सारे you know diseases की इन्वेस्टिगेशन करता है कि किस तरह से एक डिजीज़ जो है वो आउटब्रेक उसका हुआ है। लाइक हम कोविड की बात करें, कोविड पे हम कुछ कुछ MCQs लेके आएंगे, तो उसके रिगार्डिंग आउटब्रेक जो होता है किसी भी डिजीज़ का, उसको इन्वेस्टिगेट करना, उसका ओरिजिन ढूंढने की कोशिश करना, उसके कॉजेज ढूंढने की कोशिश करना, ये सारा you know services में आता है। इसी तरह trained health man power development जो है, इसमें you know जो जो भी मेडिकल टीम्स वगैरह होती हैं उनको ट्रेनिंग देना, उनको फुली इक्विप्ड रखना सारी चीज़ों से, जो भी चीज़ें you know disease को कंट्रोल करने में ज़रूरत पड़ती हैं। इसी तरह रिसर्च है कि रिसर्च पे बहुत ज़्यादा इनका फोकस रहता है कि नई नई रिसर्च की जाए और नए नए जो वायरसेस आ रहे हैं दुनिया में you know originate हो रहे हैं उनको यानी उनके वैक्सीन ढूंढना एंड बाकी सारी चीज़ें जो हैं ये इनमें आती हैं। एंड इसका करेक्ट ऑप्शन तो आपको पता है ऑप्शन नंबर सी है जो नहीं था। ओके, तो ये थे हमारे NCDC के रिगार्डिंग आज के टेन MCQs। And मैंने शुरुआत की है you know simple and easy MCQ से। एंड आने वाले टाइम पे हमारा मेरे ख्याल से जो एग्ज़ाम है it is in April, okay, लेकिन उससे पहले हम इसको आराम से कंप्लीट कर लेंगे। एंड मैं आपको ये भी बता दूं कि कुछ स्टूडेंट जो हैं Finance अकाउंट असिस्टेंट के बाद शायद ऐसा फील कर रहे हो कि यार इतना पढ़ा तो क्वेश्चन पेपर कैसा आ गया। तो मैं आपको पहले ही बता दूं कि you know ये ज़रूरी नहीं है कि पहला ही एग्ज़ाम आपका सही हो जाए, या फिर ये भी ज़रूरी नहीं है कि आपने पढ़ा है और एग्ज़ाम में नहीं आया तो इसका मतलब है कि आपका वेस्ट हो गया पढ़ना। बिल्कुल नहीं। अगर आप सिंसियर हो, अगर आप सिंसियरिटी से पढ़ रहे हो तो सवाल ही पैदा नहीं होता है कि आपको कामयाबी ना मिले। शायद थोड़ी देर लगे, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप सक्सेसफुल ना हो। एंड अगर किसी का एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ है, I hope कि आपके सबके एग्ज़ाम अच्छे हुए होंगे, लेकिन अगर एग्ज़ाम किसी का भी अच्छा नहीं हुआ है तो मैं आपको बता दूं किसी एक का भी अगर एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ है तो इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं भी नहीं है कि आपकी मेहनत ज़ाया हो गई है। It's not like that. कहीं ना कहीं ये आपको ज़रूरत पड़ने वाला है। ओके, आप बस किताबों के साथ सिंसियर रहें एंड एफर्ट लगाना ना छोड़ें, कोई ना कोई एग्ज़ाम तो ज़रूर निकलेगा। एंड इंशाअल्लाह जिनकी उस एग्ज़ाम में सिलेक्शन नहीं हो पाई उनकी इस एग्ज़ाम में हो जाएगी जो SI का एग्ज़ाम आने वाला है। तो बस आप थोड़ा अपनी कंसिस्टेंसी को तोड़ें नहीं, कंसिस्टेंसी को बराबर रखें। बाकी FAA एग्ज़ाम की अगर बात करें तो ये थोड़ा सा मैं कह सकता हूँ कि गुगली टाइप था, क्योंकि बहुत तैयारी से लोग गए थे, लेकिन क्वेश्चंस ऐसा नहीं था कि क्वेश्चन डिफ़िकल्ट आ गए, लेकिन क्वेश्चन थोड़े अनएक्सपेक्टेड आ गए। ओके, तो उसकी वजह से शायद मैं आपको ऑलरेडी हमेशा बहुत सारे लेक्चर्स में मैंने आपको कहा था ईजी से ईजी एंड डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट चीज़ पढ़ के जानी है, क्योंकि आपने देखा बहुत ईजी क्वेश्चन आए थे। ओके, एंड उसमें बहुत बच्चे फंबल भी हुए हैं।
ये भी सच है। आ, लेकिन you know life is not all about FAA exam. बहुत एग्ज़ाम हैं आने वाले हैं, हो रहे हैं, and the only thing is कि आप कितना कंसिस्टेंट हैं। ओके, बाकी जॉब तो मिल जाएगी यार पक्का, अगर आप सिंसियर हो अपनी स्टडीज़ के साथ, बस ये लेके चलो। बाकी आपका पेपर अच्छा नहीं होता है कोई तो that doesn't you know matter, आप सिंसियर कितना है that matters. And uh, इस कंटिन्यू सीरीज़ को हम कंटिन्यू रखेंगे, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ के साथ। एंड मैं आपको ये भी बता दूं कि S.I का भी एग्ज़ाम जो है वो इससे पहले ही है, S.I police जो एग्ज़ाम है, तो उसके रिगार्डिंग में हम कोशिश करेंगे कि जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन, उनके लिए एमसीक्यूज़ लेके आएँ। तो आप इसी तरह बने रहे हमारे साथ। Thank you so much for watching Wings ek Udaan. Till then good bye, take care and पढ़ते रहें।